हेलो एवरीवन, पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था rising importance of the tertiary sector. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे wherearemostofthepeopleemployed. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का टॉपिक है wherearemostofthepeopleemployed. Means इसमें हम क्या देखेंगे कि कौन सा सेक्टर है जहाँ पर ज़्यादा लोग employed हैं या फिर कौन सा सेक्टर है जो ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर रहा है। सो, आगे बढ़ने से पहले तीन ग्राफ हैं, उन तीनों ग्राफ को पहले डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट ग्राफ तीनों सेक्टर का टोटल प्रोडक्शन शो कर रहा है। जो ब्लू कलर है वो प्राइमरी सेक्टर इंडिकेट कर रहा है, जो रेड कलर है वो सेकेंडरी सेक्टर और जो ग्रीन कलर है वो टर्शरी सेक्टर। सो, सबसे पहले अगर 1973 टू 74 के बीच में देखें तो जो प्राइमरी सेक्टर है उसका टोटल प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा था। As compare to tertiary sector and secondary sector, primary sector का जो टोटल प्रोडक्शन है वो ज़्यादा है। फिर अगर सेकेंडरी सेक्टर की बात करें तो सेकेंडरी सेक्टर का टोटल प्रोडक्शन यहाँ पर सबसे कम है टर्शरी सेक्टर और प्राइमरी सेक्टर के कंपैरिजन में। एंड जो टर्शरी सेक्टर है उसके बाद सेकंड नंबर पर उसका प्रोडक्शन है। प्राइमरी सेक्टर का सबसे ज़्यादा टोटल प्रोडक्शन है, फिर टर्शरी सेक्टर का है और फिर सेकेंडरी सेक्टर का है। अगर 2013 एंड 14 का ग्राफ देखें तो यहाँ पर क्या हुआ है कि तीनों ही सेक्टर का जो टोटल प्रोडक्शन है वो इंक्रीज़ हुआ है। लेकिन जब तीनों सेक्टर का टोटल प्रोडक्शन इंक्रीज़ हुआ है तो उसमें हम क्लियरली देख सकते हैं कि जो सबसे ज़्यादा इंक्रीज़ आया है वो टर्शरी सेक्टर के टोटल प्रोडक्शन में आया है। उसके बाद सेकेंडरी सेक्टर का टोटल प्रोडक्शन ज़्यादा है और फिर सबसे कम जो टोटल प्रोडक्शन है 2013 एंड 14 में वो प्राइमरी सेक्टर का है। इंक्रीज़ तो सब में आया है लेकिन इक्वल इंक्रीज़ नहीं आया है और जो रैंकिंग है वो भी चेंज हो गई है। अब फर्स्ट पे टर्शरी सेक्टर का हाईएस्ट टोटल प्रोडक्शन है, फिर सेकेंडरी सेक्टर का है और उसके बाद प्राइमरी सेक्टर का सबसे लोएस्ट है। अब जो ये सेकंड ग्राफ है वो शो कर रहा है shares of sector in GDP, means कौन सा सेक्टर जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है वो ये सेकंड ग्राफ शो कर रहा है। यहाँ पर भी प्राइमरी सेक्टर को ब्लू कलर इंडिकेट कर रहा है, सेकेंडरी को रेड और टर्शरी को ग्रीन। अब अगर 1973 एंड 74 में देखा जाए तो यहाँ पर भी जो टर्शरी सेक्टर है वो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है जीडीपी में। जो प्राइमरी सेक्टर है वो 40% कंट्रीब्यूट कर रहा है, जो सेकेंडरी सेक्टर है वो 10% कंट्रीब्यूट कर रहा है एंड जो टर्शरी सेक्टर है वो 50% कंट्रीब्यूट कर रहा है। यहाँ पर भी जो टर्शरी सेक्टर है वो फर्स्ट नंबर पे है, प्राइमरी सेकंड पर और जो सेकेंडरी है वो थर्ड पे है। अब हम 2013 एंड 14 की बात करें तो यहाँ पर सेकेंडरी सेक्टर का जो शेयर है वो इंक्रीज़ हो गया है, लेकिन जो प्राइमरी सेक्टर का शेयर है वो काफ़ी कम हो गया है। यहाँ पर जो प्राइमरी सेक्टर है वो 10% कंट्रीब्यूट कर रहा है और सेकेंडरी सेक्टर 20% एंड रिमेनिंग 70% जो है टर्शरी सेक्टर है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर टर्शरी सेक्टर अचानक से और इंक्रीज़ हो गया है और जो प्राइमरी सेक्टर है वो बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हो गया है और जो सेकेंडरी सेक्टर है उसमें भी इम्प्रूवमेंट आया है, उसमें भी 10% का राइज हुआ है 2013 एंड 14 के डेटा में। अब ये थर्ड बार ग्राफ हमारा शो कर रहा है share of sectors in employment, means कौन सा सेक्टर कितना शेयर एम्प्लॉयमेंट में कंट्रीब्यूट कर रहा है वो ये बार ग्राफ शो कर रहा है। तो सबसे पहले अगर हम 1972 एंड 73 का डेटा देखें तो वहाँ पर जो 74% कंट्रीब्यूशन है वो प्राइमरी सेक्टर का है, 11% कंट्रीब्यूशन सेकेंडरी सेक्टर का एंड 15% टर्शरी सेक्टर का। मीन 70% जो जॉब्स हैं वो प्राइमरी सेक्टर में है, फिर जो 11% जॉब्स है वो सेकेंडरी सेक्टर में एंड 15% जॉब्स टर्शरी सेक्टर में। उसके बाद जब 2011 एंड 12 का डेटा देखते हैं तो वहाँ पर जो प्राइमरी सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट है वो 49% हो गई है, 74 से 49% हो गई है। मीन्स एक डिक्लाइन आया है प्राइमरी सेक्टर का जो शेयर है एम्प्लॉयमेंट में उसमें। सेकेंडरी सेक्टर में जो एम्प्लॉयमेंट है वो इंक्रीज़ हो गई है, 11% से 24% हो गई है और टर्शरी सेक्टर में 15% से 27%। मीन्स जो 2011 एंड 12 का डेटा है वहाँ पर सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर का जो शेयर है एम्प्लॉयमेंट में वो इंक्रीज़ हुआ है, लेकिन जो प्राइमरी सेक्टर का शेयर है वो डिक्लाइन हुआ है। अब इन तीनों ग्राफ का एक कंक्लूजन देखें तो कंक्लूजन क्या होगा। पहले सेकेंडरी सेक्टर में देखें तो increase in production 9 times, increase in employment 3 times. मतलब सेकेंडरी सेक्टर का जो प्रोडक्शन है वो 9 टाइम्स इंक्रीज हुआ है, लेकिन जो एम्प्लॉयमेंट है वो सिर्फ 3 टाइम्स इंक्रीज हुआ है। वैसे ही टर्शरी सेक्टर में भी increase in production 14 times and increase in employment 5 times. यहाँ पर भी प्रोडक्शन 14 टाइम्स इंक्रीज हुआ है, लेकिन जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो सिर्फ 5 टाइम्स ही इंक्रीज हुई हैं। मीन्स दोनों ही सेक्टर का जितना टोटल प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है उतना एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज नहीं हो रहा है। ये दोनों ही सेक्टर इतनी जॉब क्रिएशन नहीं कर पाए हैं, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट नहीं कर पाए हैं। इसका रिजल्ट क्या है? As a result, more than half of the workers in the country are working in primary sector. क्योंकि सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं हैं, इसीलिए आज भी जो हमारी पॉपुलेशन है उसमें हाफ से भी ज़्यादा लोग जो हैं आज प्राइमरी सेक्टर में वर्क कर रहे हैं। More than half of the workers जो हैं हमारी कंट्री के वो प्राइमरी सेक्टर में ही वर्क कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास कोई और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, क्योंकि सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर जो है इतनी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट नहीं कर पाए हैं। अब हमने देखा कि जो प्राइमरी सेक्टर है वहाँ पर 50% से भी ज़्यादा हमारी कंट्री के वर्कर्स employed हैं, लेकिन उसके बावजूद जो प्राइमरी सेक्टर है वो जीडीपी में लोवेस्ट कंट्रीब्यूट कर रहा है। But primary sector contributes lowest share in GDP. GDP में जो प्राइमरी सेक्टर है वो लोवेस्ट शेयर कंट्रीब्यूट कर रहा है। इसका रीज़न क्या है, वाई? तो इसका रीज़न क्या है, Underemployment, जिसे डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी बोलते हैं। अब ये Underemployment क्या होता है इसे समझते हैं। Underemployment क्या होता है इसे एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। तो सपोज करते हैं एक फार्मर है और इस फार्मर की जो है टू हेक्टेयर लैंड है। इस फार्मर की जो है टू हेक्टेयर लैंड है जिसमें कि ये क्या ग्रो करता है, इसमें ये वीट ग्रो करता है। और जो ये लैंड है इसमें कौन-कौन वर्क करता है, इसमें ये फार्मर वर्क करता है और इसकी पूरी फैमिली वर्क करती है। तो सपोज करते हैं कि इसकी फैमिली में जो है फाइव मेंबर्स हैं, तो टोटल इसमें कितने लोग काम करते हैं, सिक्स लोग काम करते हैं, छः लोग काम करते हैं। जब इसमें सिक्स लोग काम कर रहे हैं तो इसमें एज अ आउटपुट जो होता है, जब ये लोग हार्वेस्टिंग करते हैं तब वन टन वीट निकल के आता है, तब हमारा वन टन वीट निकल के आता है जब छः मेंबर्स जो हैं इस लैंड में वर्क कर रहे हैं। अब हम सपोज करते हैं कि इन छः मेंबर्स में से, इसकी फैमिली में जो छः मेंबर्स हैं उसमें से जो दो मेंबर्स हैं उन्हें कहीं और काम मिल गया। तो अब एक जो ये लैंड था टू हेक्टेयर लैंड, इसमें क्या होगा, चार लोग काम करेंगे, फोर लोग काम करेंगे। अब जब फोर लोग काम कर रहे हैं उस वक्त भी क्या हो रहा है, वन टन ही हमारा आउटपुट निकल कर आ रहा है। जब छः लोग काम कर रहे थे उस वक्त भी हमारा वन टन आउटपुट निकल के आ रहा था, जब फोर लोग काम कर रहे थे उस वक्त भी वन टन आउटपुट निकल के आ रहा था। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जब हमने दो लोगों को हटा दिया तब प्रोडक्शन में कोई भी फ़र्क नहीं आया, जितना पहले प्रोड्यूस हो रहा था अभी भी उतना ही प्रोड्यूस हो रहा है। इसी को Underemployment कहते हैं, जहाँ पर सब लोग employed दिखते हैं बट एक्चुअल में सब लोग employed नहीं होते हैं। यहाँ पर कोई भी आइडियल नहीं था, यहाँ पे छः के छः लोग काम कर रहे थे, कोई भी आइडियल नहीं था, लेकिन यहाँ पर सब लोग अपनी पोटेंशियल के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहे थे, जितनी उनकी पोटेंशियल है वो उससे कम काम कर रहे थे, क्योंकि जो लेबर एफर्ट्स हैं वो बढ़ गए थे। जो लेबर एफर्ट्स ये लोग डालते हैं, जितना ये लोग काम कर सकते हैं, सब लोग उतना काम नहीं कर रहे थे। जो वर्क है, जो एफर्ट्स हैं वो डिवाइड हो गए थे। तो इसी को Underemployment कहते हैं, जहाँ पर ऐसा दिखता तो है कि लोग एक्चुअल में employed हैं लेकिन वो एक्चुअली employed नहीं होते हैं, क्योंकि वो अपनी पोटेंशियल से कम काम कर रहे होते हैं। सब लोग फुल्ली employed नहीं होते हैं और अगर उनको वहाँ से हटा भी दिया जाए तो टोटल प्रोडक्शन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसी को Underemployment कहते हैं। तो जो हमने अभी Underemployment का एग्जाम्पल डिस्कस किया उससे हम Underemployment की डेफिनेशन को कंक्लूड कर सकते हैं। It is a situation in which more people और workers are working in an activity than required. Means underemployment एक सिचुएशन होती है जिसमें किसी भी एक्टिविटी में जितने लोगों की ज़रूरत है उससे ज़्यादा लोग काम कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल हमने अबव देखा कि चार लोगों की ज़रूरत है लेकिन वहाँ पर काम जो है छः लोग कर रहे हैं। The people who are actually engaged in such an activity appear to be employed but are not fully employed. ऐसी एक्टिविटीज़ में ऐसा लगता है कि जो पीपल हैं वो एक्चुअली employed हैं लेकिन वो लोग पूरी तरह से employed नहीं होते हैं। जैसे हमने देखा कि वहाँ पर जो दो लोग थे वो एक्स्ट्रा थे, वो लग तो रहा था कि वो लोग employed हैं लेकिन वहाँ पर कोई भी फुल्ली employed नहीं था। Means all of them are working less than their potential, क्योंकि वो सब लोग अपनी पोटेंशियल से कम काम कर रहे थे। सो आई होप Underemployment की डेफिनेशन क्लियर होगी।
आज।
आज का ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। इसमें हमने तीन ग्राफ्स पढ़े और उसके बाद उनका कंक्लूजन पढ़ा और उसके बाद हमने Underemployment पढ़ा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया या फिर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल था तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने टेंथ क्लास के फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.